अमृतांशी, रोकना चाहेंगे आपको, इस बीच बड़ी खबर आई है, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के नामांकन में शामिल होने की जानकारी मिल रही है। रोड शो और जनसभाओं को संबोधित करने वाली है। दोपहर में रांची पहुंचेंगे cm mohan yadav। जी हां, चतरा lok sabha क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करेंगे। तो भोपाल से अहम खबर, कल UP और Jharkhand के दौरे पर जाएंगे cm mohan yadav। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के नामांकन में शामिल होने का भी कार्यक्रम है। उत्तर प्रदेश और Jharkhand का दौरा मुख्यमंत्री मोहन यादव का केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के नामांकन में शामिल होंगे। रोड शो और जनसभाओं को संबोधित करेंगे। दोपहर में रांची पहुंचेंगे cm mohan yadav और चतरा lok sabha क्षेत्र में जनसभा को संबोधित भी करेंगे। अमृतांशी, इस बीच एक अपडेट है, UP और Jharkhand के दौरे पर मुख्यमंत्री रहने वाले हैं, इसे किस तरीके से देखा जाए, कितना फर्क पड़ता है?
बिल्कुल, देखिए मुख्यमंत्री मोहन यादव जो है वो लगातार प्रचार तो प्रदेश में कर ही रहे हैं, लेकिन इसके पहले भी आपको याद होगा कि वो UP और बिहार में जो है वो पहुंचे थे, एक तरह से चुनावी चर्चाओं के बीच में ही। अब देखिए, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के नामांकन, रोड शो और रैली में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री मोहन यादव खुद पहुंच रहे हैं। अमेठी जो कि सबसे जो है चर्चित रहने वाली सीट है और 2019 में जो सूखा तोड़ा था केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने bjp का, bjp चाहती है कि इस सीट पर वो दबदबा लगातार मेंटेन रहे और कहीं ना कहीं क्योंकि मुख्यमंत्री मोहन यादव जो हैं वो इसके पहले भी UP जा चुके हैं, कई समीकरणों के साथ उनको जो है यहाँ पर UP प्रचार प्रसार के लिए जो है वो, वो हमेशा जाते हैं। तो इसके इस बार भी देखिए क्योंकि अमेठी बहुत हाई प्रोफाइल सीट हो जाती है, इसलिए मुख्यमंत्री मोहन यादव यहाँ पर खुद पहुंचने वाले हैं। क्योंकि अक्सर bjp की ये रणनीति रही है कि bjp के जो तमाम बड़े नेताओं का जो नामांकन होता है, जो प्रचार होता है, उसमें कई बड़े चेहरों को सियासी समीकरणों के साथ मिलाते हुए bjp अपने नेताओं को कहीं भेजती है और वहां पर वो नेता नामांकन या रोड शो या फिर जनसभा में शामिल होते हुए नजर आते हैं।
जी।
ऐसे में मुख्यमंत्री मोहन यादव का पहुंचना बेहद ही महत्वपूर्ण हो जाता है। हालांकि ये माना जा रहा है कि Jharkhand का मुख्यमंत्री बनने के बाद ये उनका पहला दौरा है और यहाँ पर bjp कार्यकर्ताओं में जोश जागृत करेंगे और चुनावी प्रचार में भी शामिल होंगे।
जी बिल्कुल, और bjp के स्टार प्रचारक भी हैं।
जी।
अमृतांशी, एक अहम सवाल आपसे समझना चाहेंगे, फर्स्ट सेकंड फेज बनाम थर्ड फेज, इसमें चुनौतियां हैं, इस पर आगे आपके पास आएंगे। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया, नजर बनाए रखिएगा। तो कहीं ना कहीं bjp पूरी कोशिश करती हुई नजर आ रही है और bjp के स्टार प्रचारकों में से एक मुख्यमंत्री मोहन यादव अब उत्तर प्रदेश और Jharkhand के दौरे पर भी जाने वाले हैं। इधर।